सभी दोस्त भाई इस वक्त लगे हुए हैं अपने बर्ड्स की अच्छी केयर करने में, ताकि उन्हें ब्रीडिंग सीज़न नेक्स्ट सीज़न में अच्छी ब्रीड देखने को मिले, उनके बर्ड्स का एक अच्छा रिजल्ट देखने को मिले। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप भी अपने बर्ड्स की अच्छी केयर कर रहे होंगे। मैं भी अपने बर्ड्स की एक्स्ट्रा केयर करने में लगा हुआ हूँ। सभी ब्रीडर भाई दोस्त इस वक्त है जो अपने अपने नुस्खों के द्वारा, अपनी अपनी डाइट के अनुसार, मेडिसिन के अनुसार बर्ड्स की वो सभी कमियाँ पूरी कर रहे हैं जो कि वो साल भर में नहीं कर पाए और ब्रीडिंग सीज़न में एक अच्छी ब्रीड ले सके। तो दोस्तों, आज के इस video में ऐसी कुछ बातें करने वाले हैं कि आप अपने बर्ड्स को ब्रीडिंग सीज़न नेक्स्ट सीज़न के लिए कैसे तैयार करें और जो है उनको किस तरीके से हेल्थी बनाए ताकि वो अच्छी ब्रीड कर सके। तो मैं आपका दोस्त Mohit pareek और आप देख रहे हैं bikaner birds information चैनल। तो दोस्तों चलते हैं video की तरफ और दोस्तों video को स्किप मत करना, हो सकता है कोई इम्पोर्टेंट पॉइंट है जो वो मिस कर दो। दोस्तों मैं आखिर तक video के इम्पोर्टेंट पॉइंट बताता रहता हूँ। तो दोस्तों भाइयों video को शुरू करते हैं। मैं आपको इस video में कुछ पॉइंट बताने वाला हूं जो कि मैंने कलेक्ट किए हैं और ये पॉइंट अगर आप अच्छी तरीके से समझ लेते हैं तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल और फ़ायदेमंद होने वाले हैं। दोस्तों जो ब्रीडर भाई होते हैं, जो बड़े-बड़े फार्म लेके बैठे होते हैं, बड़े-बड़े सेटअप लेके बैठे होते हैं, वो है जो अपने बर्ड्स को किस तरीके से है जो उनकी केयर करते हैं। दोस्तों ये एक सही टाइम होता है अपने बर्ड्स को ब्रीडिंग सीज़न के लिए तैयार करने का। दोस्तों मैं आपको एक छोटा सा उदाहरण देना चाहता हूं कि जब ब्रीडिंग सीज़न चल रहा है, जो है बर्ड्स ने अंडे रख दिए हैं और बच्चे निकाल लिए हैं और बच्चों को पालने में लगी है, उस दौरान जब हम उन्हें कैल्शियम विटामिन वगैरह वगैरह दे दें, गर्म चीज़ दे दें, तो वो वापस हीट पे आ जाती है और जो है वो दोबारा से अंडे देने के लिए तैयार हो जाती है। तो वो इस दौरान है जो अपने बच्चों को मारती है या अंडे होते हैं तो वो पुराने अंडों को फेंकती है, तो इससे है जो हमें बहुत बड़ा नुकसान झेलना पड़ सकता है। तो दोस्तों इसलिए मैं आपको कहना चाहता हूं कि आप इसी वक्त अपने बर्ड्स को तैयार करें। आप अच्छी केयर कर रहे हैं तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात है। अगर आप एक्स्ट्रा केयर नहीं कर रहे हैं तो आप इस वक्त है जो एक्स्ट्रा केयर करें और फिर ब्रीडिंग सीज़न में उनसे अच्छी ब्रीड लें। दोस्तों जो सक्सेसफुल ब्रीडर लोग होते हैं वो इसी तरीके से काम करते हैं। तो दोस्तों मैं आपको पॉइंट वाइज बताता हूँ, पहला पॉइंट शुरू करता हूँ। तो दोस्तों ये सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि इस वक्त गर्मियाँ चल रही है, Summer season चल रहा है, तो दोस्तों इस वक्त है जो अपने बर्ड्स की केयर करने के लिए उन्हें जो है गर्मियों से बचाए। कहीं ऐसा ना हो कि वो गर्मियों में हाँफ रहे हैं रोज़ाना और वो कमज़ोर हो रहे हैं ना।
अगर इस वक्त अगर वो कमज़ोर होंगे तो BREEDING SEASON में जब हम उन्हें अच्छी डाइट देंगे, अब ये ब्रीड करेंगे तो उस समय वो उस डाइट के द्वारा ब्रीड करने के बजाय वो अपनी पिछली कमियों को सुधारेंगे जो कि off season में उसने की थी गर्मी से बचाने के लिए। तो इससे अच्छा अपने बर्ड्स को है जो गर्मियों में है जो ख्याल रखें, जो है उन्हें कूलर प्रोवाइड करें, पंखे करें, जो है गीली टाट वगैरह लगाएँ। और मैंने इस टॉपिक पे एक ऑलरेडी video भी बना रखा है कि आप अपने बर्ड्स को गर्मियों से कैसे बचाएँ और मैं है जो 42 टेम्परेचर में अपने बर्ड्स को किस तरीके से बचाता हूँ। तो दोस्तों पहला पॉइंट यही है। दूसरा पॉइंट ये है कि गर्मियों में आप दोस्तों अपने बर्ड्स को सभी सॉफ्ट फूड दे, अच्छे डाइट दे जो कि बर्ड्स के लिए बहुत अच्छी होती है, ब्रीडिंग के लिए बहुत अच्छी होती है, उसके हेल्थ के लिए बहुत अच्छी होती है। दोस्तों ऑलरेडी मैंने है जो डाइट पे एक video बना रखा है, सॉफ्ट फूड पे एक video बना रखा है, चाहे आपके पास बजीज हो, लव बर्ड्स हो, कॉकटेल वगैरह कुछ भी हो। तो दोस्तों मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। दोस्तों अगर बताने में मैं अभी भी बता सकता हूँ, लेकिन video काफ़ी बड़ा हो जाता है और मेरे कुछ भाई लोग ऐसे हैं जो कि video को स्किप करते हैं या हटा देते हैं। तो मैं ये नहीं चाहता कि आप video को स्किप करें या video को बीच से छोड़ के जाएं। तीसरा पॉइंट, गर्मियों में है जो आप जब हांडिया बॉक्स वगैरह हटा दे तो अपने बर्ड्स को कुछ एक्टिविटी, कुछ खेलने के लिए कुछ ऐसी चीज़ें दें जिससे है जो वो एक्टिव बने रहें, खुश बने रहें। और हर video की तरह मैं इसी video में बताता हूँ कि जब आपके बर्ड्स खुश होंगे तो अच्छी ब्रीड करेंगे। चौथा दोस्तों कि आप अपने बर्ड्स को कैल्शियम, विटामिन वगैरह के लिए क्या दें। तो दोस्तों मैं आपको हर video की तरह इस video में यही बताना चाहता हूँ कि आप कभी भी अपने बर्ड्स को कैल्शियम, विटामिन वगैरह या दूसरी कोई भी मेडिसिन दे तो आप कोशिश यही करें कि आपको वेटनरी शॉप की मेडिसिन मिले और आप वही यूज़ करवाएं। दोस्तों कैल्शियम के लिए मैं आपको है जो सबसे पहले ओस्टोवेट बताना चाहता हूँ, जो कि आप स्क्रीन पे फ़ोटो देख रहे होंगे। दूसरा दोस्तों है जो वाइमरोल होता है, जो कि एक बहुत ही अच्छा मल्टीविटामिन होता है। और अगर दोस्तों आपको ओस्टोवेट ना मिले तो उस जगह आप है जो सिपकेल दे सकते हैं, जो कि ह्यूमन मेडिसिन होती है। दोस्तों अगर ना मिले तो आप दे सकते हैं, जो कि आपको हर मेडिकल शॉप पे मिल जाती है। ये दोस्तों सिपकेल में लिक्विड भी आती है, एक टेबलेट आती है सिपकेल 500 के नाम से। अब दोस्तों बात करते हैं तो विटामिन के लिए आप और कौन सा है जो विटामिन सिरप दें। तो दोस्तों विटामिन के लिए एक जो है ख़ास तौर पे वेटनरी शॉप का विटामिन आता है मल्टी स्टार नाम का, तो वो एक बहुत ही अच्छा है जो विटामिन होता है। आप स्क्रीन पे फ़ोटोज़ देख रहे होंगे। और दोस्तों इस तरीके से आप है जो विटामिन, मल्टीविटामिन वगैरह दें। और दोस्तों जो लिक्विड विटामिन या कैल्शियम होता है उसे बर्ड्स को है जो देने का सही तरीका होता है पानी के थ्रू, और गर्मियों में बर्ड्स पानी बहुत ज़्यादा पीते हैं।
तो आप इस तरीके से पानी के थ्रू दे सकते हैं और अगर कोई पाउडर हो तो उसे आप फ़ूड के द्वारा यानी कि बॉइल्ड राइस या रोटी के द्वारा वगैरह आप दे सकते हैं। तो कैसे भी करके बर्ड्स की बॉडी के अंदर पहुंचाना होता है। तो दोस्तों आप किसी तरीके से दे सकते हैं और अब दोस्तों पांचवें और आखिरी पॉइंट पे बात करते हैं। दोस्तों आप गर्मियों में सबसे ज़्यादा कोशिश यही करें कि आप है जो कॉलोनी केजेस को अच्छी तरीके से साफ़ रख सके, ताकि आपके जो है वो बर्ड्स भी फिट रह सके। दोस्तों जो है गंदगी की वजह से बहुत ही ज़्यादा जो है वो बीमारियाँ, डिजीज़ जो है बर्ड्स में आ जाती है, जैसे कि आँख की बीमारी जो है, जूं वगैरह और शरीर में कुछ जेम्स वगैरह। तो ये सब बीमारियाँ दोस्तों कचरे गंदगी की वजह से जो है वो बर्ड्स में आती है। तो इससे अच्छा आप है जो केजेस कॉलोनी की सफाई रखें। और दोस्तों है जो ये आखिरी पॉइंट था और ये कुछ पॉइंट मैंने कलेक्ट किए हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये पॉइंट अच्छे लगे होंगे और आपके लिए बड़े हेल्पफुल होंगे। तो चलते हैं दोस्तों अगले video तक की इजाज़त दे, फिर मिलेंगे एक नए video नए टॉपिक के साथ। और दोस्तों अगर आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं, हमारे चैनल के साथ जुड़ना चाहते हैं और हमारे आगे के भी नए video आप देखना चाहते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को प्रेस कर दे, ताकि जो भी आगे कोई भी नोटिफिकेशन आएगी नए video की जो आप सबसे पहले देख सकें।